नमस्कार दोस्तों मैं सोरब तैगे और आप देख रहे हैं ट्रेंडिंग ग्यांतिरी 60 दोस्तों हर देश में अपने अलग-अलग कानून है और इनका पालन करने के लिए अलग-अलग वैवस्ता भी है अपरादियों को सजा देने के लिए हर देश में जेल बनाई गई है लेकिन क्या आप जानते हैं एक जेल ऐसी भी है जहां कैदी एक दूसरे को माल कर खा जाते हैं जी हां दोस्तों आज की इस एपिसोड में मैं आपको दुनिया की कुछ ऐसी खतरनाग जेलों के बारे में बताऊंगा जिनके नियम और कानून के बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह एपिसोड सब्सक्राब करें ट्रेंडिंग ज्यान 360 बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना ना भूले ताकि आप देखे हमारी वीडियो सबसे पहले दोस्तों रूस की एजेल दुनिया की सबसे बत्तरों खतरनाग जेलों में से है इस जेल में रूस के सबसे ज़्यादा खतरना खतियारों, बलतकारियों और बच्चों का योन शोशन करने वाला अपरादियों को रखा गया है ऐसे अपरादियों से निपटने के लिए यहां तैनात के गए गाड़ भी उतने ही करूर होते हैं उन्हें एक जगा से दूसरी जगा ले जाते हुए हाथ पैरों को बांध कर और पूरे चेहरे को ढख दिया जाता है दोस्तों इस जेल में कैदियों के साथ जानवर रजा सबरता होता है गर्मी और पानी की किल्लक के बीच इस जेल में कैदियों को जानवरों की तरह रखा जाता है दुनिया भर में यह जेल यहां होने वाली हिंसक घटनाओं की वज़ा से जानी जाती है कैदि तो आपस में भीटते ही रहते हैं प्रंतु गार्ड भी उन्हें जम कर भीटते हैं इस जेल में बलातकार होने जैसी घटनाओं भी सामने आती रहती हैं दोस्तो इस जेल में वर्स 1994 में में हुए भीसन संगर्स के भी 200 लोगों से अधिक कैदियों कोई मोत हो गई थी इस जेल में कौनी संगर्स की घटनाओं आम हैं इस जेल में कैदियों की छमता पंदरह हजार है लेकिं जेल में 25,000 कैदि अभी भी मोजूद हैं दोस्तो इस जेल को नरक का दरवाज़ा भी कहा जाता है यहाँ 150 कैदियों पर एक सुरक्स तगार तरनात रहता है इस जेल में बंद कैदियों पर गैंग रेप से लेकर हत्या के मामले चल रहे हैं दोस्तों यहां एक कपसूप पर कैदि अपनी जिन्द की बिताते हैं यहें जेल कैदियों को दी जाने वाली गुरूर यातनाओं के लिए मानी जाती है इस जेल में उन कैदियों को रखा जाता है जिने वहां की सरकार देश की सुरक्सा के लिए खत्रा मानती है यहाँ पर कैदियों को खाने के लिए हर रोज एक कप सूप और एक मुठी चावल दिये जाते हैं मोत की सजा पाचुके कैदियों को मोटी मोटी जंजीरों में जिगड कर रखा जाता है दोस्तो यहाँ जेल अपरादियों के लिए कब्रिस्तान के नाम से भी जानी जाती है यहाँ कैदियों को मोट की सजा देने के लिए जमीन पर घसीटना और कुलाडियों से काट दिये जाने वाले तरीके पर यह जाते हैं 217 जून 1980 को सीरिया के राश्ट फ्रतिक्या देश पर सेना ने हजारों कैदियों की हत्या गर दी थी दुनिया की सबसे खुक्यात जेलों में शुमार पैटक आइलेंड जेल को देश के सबसे खतरना का प्राइदियों को रखने के लिए बनाया गया है इस जेल में मौझूद हर कैदि को करीब 20 घंटे अकेले बिताने होते हैं साल में बस दो बार वो भी थोड़े समय के लिए उन्हें बाहर निकला जाता है यहां कैदियों के लिए टोईलेट की सुईदा भी बत्तर इस्तिति में हैं अमेरिका के कैलिफॉर्णम स्थित तेन कुईंटिंट स्टेर जेल को 852 में बनाया गया था दोस्तो इस जेल में मोत की सजा की तरीके कभी भी बदल दे जाते हैं मोत की सजा देने के लिए इस जेल में फांसी, गैस चेमबर या लेथल इंजेक्शन का प्रियों किया जाता है इस जेल में खराब सुईदा के साथ साथ हिंसा के बहुत से मामले देखने को मिलते रहते हैं दोस्तो उत्तर कोरिया की इस जेल के बारे में कहा जाता है कि यहां कैदियों पर जैविक हत्यारों की टेस्टिंग की जाती है देश में सजा का आलम यह है कि यहां अपराद करने पर तीन पीडियों को उम्र कैद की सजा काटने पड़ती है फ्रांस की ला संते जेल पैरीस से कुछ मील की दूरी परिस्तित है यहाँ जेल 1862 में खोली गई थी इस जेल में बहुत से कैदियों ने सजा काटने के दोरानी आत्मा त्या कर ली थी साल 1999 में 124 कैदियों ने इस जेल के अंदर सुसाइट कर लिया था जेल के अंदर हिंसा के माम लोगों देखते हुए सिर्फ कैदियों को चार घंटे के लिए ही बाहर निकला जाता है दोस्तो 600 कैदियों की छमता वाली इस जेल में 6000 से भी जादा कैदियों को रखा गया है इस जेल को देख चुके लोगों को कहना है अगर धरती पर कहीं न रख है तो वो यहीं है यहाँ पर कैदियों को जानवरों की तरह ठूश ठूश का रखा गया है सुईधा तो दूर दूर तक नज़र नहीं आती हिंसक घटना और गंदकियों और बिमारियों के चलते आए दिन कैदियों की मोत होती रहती है कहते हैं कि यहाँ पर खाना ना मिलने के कारण भूके कैदि एक दूसरे को मार कर खा जाते है तो दोस्तों यह थी दुनिया की कुछ सबसे खतरनाक दस जेले जिनके बारे में शायद ही आपने कभी सुना होगा उमीद करता हूँ आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक करें और साथ ही अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ वर्चेप और फेजबुक पर शेयर करना ना भूलें ऐसी ही और रोचक जानकारियों के लिए और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल जरूर सबस्क्राइब करें